Good morning to all of you. Today we discuss spring 2020 का क्वेश्चन है, Beijing limited वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यानी ये अगर हम कर लेंगे तो process costing का कंप्लीट चैप्टर जो है वो समर अप हो जाएगा। इसमें हर चीज़ बताई हुई है। जो लॉसी लॉसेस के मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं किया अभी तक कि लॉसेस को कैसे मेड अप करना है, तो वो सारा इसके अंदर है, ठीक है। तो पहले हम इस क्वेश्चन को अच्छे से रीड करेंगे, देन हम उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो let's start our question. यहाँ पे लिखा हुआ है कि Beijing Limited is engage in the manufacturing of single product, यानी यहाँ पे भी कोई जॉइंट प्रोडक्ट नहीं है। वो जॉइंट प्रोडक्ट वाला हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट जो क्वेश्चन होगा उसमें डिस्कस करेंगे। Which passes through two process. अब यहाँ से पता लग गया कि यहाँ में दो प्रोसेस आएंगे, एक पी वन होगा एक पी टू होगा। Following information relates to process two is extracted. Then वो आगे वैल्यू दी है ओपनिंग की, ट्रांसफरिंग की, material, labour, overheads, labour and overheads मिला के आपकी कन्वेयन कॉस्ट बनेगी। Then material is added at sixty percent completion of process two after inspection is carried out. इससे इस लाइन, ये लाइन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप ये कह सकते हैं जो पूरा क्वेश्चन है उसकी समरी इस एक लाइन के अंदर है कि जो मटेरियल है वो जब ऐड हुआ उसके बाद इंस्पेक्शन हुई, ठीक है। अब लॉसेज में एक पॉइंट आता है कि losses occur before new material addition या losses occur after new material addition. तो और लॉसेज से मुराद इंस्पेक्शन ही होता है कि इंस्पेक्शन इज़ कैरिड आफ्टर या बिफोर। तो यहाँ से मैं पता लग रहा है कि inspection is carried after new material addition, ठीक है। उसके बाद है नॉर्मल लॉस का एस्टिमेट किया हुआ टेन परसेंट ऑफ इनपुट, वो आपको पता है कि इंस्पेक्टेड यूनिट्स निकालेंगे, उससे पता लग जाएगा कन्वेयन कॉस्ट। देन आगे वैल्यूज़ दी हुई हैं और मेथड बताया हुआ है कि फीफो से करना है। अब जो इसकी रिक्वायरमेंट है वो ये है कि क्वांटिटी शेड्यूल बनाना है, then statement of equivalent production and then cost of finish good, closing work in process and abnormal gain या लॉस की वैल्यूज़ निकालनी है, ठीक है। मीन स्टेटमेंट ऑफ इवोल्यूशन बनानी है, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट आवर क्वेश्चन. तो सबसे पहले आप यहाँ से process costing का जो है वो क्वांटिटी शेड्यूल बनाएंगे। यहाँ पे मैंने प्रॉपर जो है वो सारा क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है। ओपनिंग की वैल्यू लिख दी है, ठीक है। अब इनपुट की वैल्यू वो वाली है जो ट्रांसफ़र फ्रॉम प्रोसेस वन है, क्योंकि हम अब यहाँ पे प्रोसेस टू सॉल्व कर रहे हैं, तो जो ट्रांसफ़र फ्रॉम प्रोसेस वन होता है उसको हम इनपुट के तौर पे लेंगे, लेकिन वैल्यू वही आएगी, ठीक है। मटीरियल ले लेंगे, देन क्लोजिंग ले लेंगे एंड देन आउटपुट लिख लेंगे। अब नॉर्मल लॉस कैसे निकलेगा, वो इंस्पेक्टेड यूनिट से निकलेगा। inspection stage आपकी सिक्सटी परसेंट होगी, क्योंकि उसने कहा material is added at sixty percent, इसका मतलब इंस्पेक्शन उसके बाद हुई है, तो इंस्पेक्शन में भी एट सिक्सटी हो सकती है या inspection at more than sixty हो सकती है। तो हम अपनी आसानी के लिए हम सिक्सटी ले लेंगे, ठीक है। जब इस तरह दिया हो कि मटीरियल की दी हो और इंस्पेक्शन उसके बाद का कहा हो, तो वो सिक्सटी परसेंट पे हो सकता है या सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा पे हो सकता है। तो हम सिंपल सिक्सटी परसेंट लेंगे, उसके अकॉर्डिंग अपने इंस्पेक्टेड यूनिट्स निकालेंगे, उनका टेन परसेंट ले लेंगे, देन नॉर्मल लॉस आ जाएगा और वो आउटपुट से जो है वो मैच नहीं करेगा, देन हमारा एबनॉर्मल लॉस थाउजेंड का आ जाएगा।
देन फीफो मेथड है, हम उसके according statement of equivalent production बनाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे ओपनिंग लिखेंगे, एज यू ऑल नो कि opening according to FIFO method में तो पी वन में वहाँ पे उसकी कोई वैल्यू नहीं आ रही होती, ठीक है। ये मैंने आपको पिछले लेक्चर में सारा डिटेल में समझा दिया था कि पी वन में क्या लेना है, कन्वेयन कॉस्ट में क्या लेना है और मटीरियल में कब क्या लेना है, ठीक है। तो पी वन में यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा और कन्वेयन का वही जो स्टेज ऑफ कंप्लीशन दी होगी उसका ऑपोजिट करके लेंगे। फॉर एग्जांपल ओपनिंग ऊपर फोर्टी परसेंट था तो यहाँ पे हम सिक्सटी परसेंट करके लेंगे। और मटीरियल पे आपने हंड्रेड परसेंट वाला तब लेना होता है जब मटीरियल वाला मटीरियल की जो परसेंटेज होती है वो ओपनिंग की परसेंटेज से ज़्यादा हो। तो आप मैंने ऊपर लिखा हुआ है कि मटीरियल की सिक्सटी परसेंट दी हुई थी और ओपनिंग की फोर्टी परसेंट, तो वो ज़्यादा ही था, तो देन हमने इसको फोर्टी थाउजेंड ले लिया। देन स्टार्टेड एंड कम्प्लीटेड लेना है, वो आउटपुट में से ओपनिंग को माइनस करके वो हंड्रेड परसेंट ही होता है हर जगह। क्लोजिंग वाला भी इसी तरह है। देन एबनॉर्मल लॉस, अब ये वाला पॉइंट है जो मैंने इस लेक्चर में जो डिस्कस करना था वो ये था एबनॉर्मल लॉस के। पहले देखें कि आपके जो लॉस है वो हो कब रहा है, आफ्टर न्यू मटेरियल एडिशन। मैंने आपको पहले पॉइंट ये समझा दिया। देन आपका पी वन में भी कोई नहीं आएगा, मटेरियल में भी कोई नहीं आएगा, और कन्वेयन में जो स्टेज ऑफ इंस्पेक्शन है सिर्फ वो वाला लेके हम इनका टोटल कर लेंगे, ठीक है। देन कॉस्ट पर यूनिट पे जाएंगे। अब यहाँ पे ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि न्यू मटेरियल में तो वही वाली वैल्यू आ जाएगी, कन्वेयन में भी, लेकिन पी वन के लिए हमें एक वर्किंग करनी पड़ेगी जो नीचे मैंने सॉल्व की हुई है। उसके लिए आप वर्किंग का फार्मूला देख लें। वो वर्किंग बहुत ऐसे आ, मुश्किल है, मतलब बहुत से टीचर्स करवाते हैं आपको मुश्किल मुश्किल वे में कि इस तरह कर लें, इस तरह कर लें, लेकिन ये एक फार्मूला इसमें बनाया हुआ है कि यूनिट्स ट्रांसफ़र लेंगे, जो यूनिट्स ट्रांसफ़र हुए हैं यानी वो थे टू नाइन फाइव थाउजेंड, ठीक है, उसमें से माइनस कर देंगे एक्चुअल लॉस। एक्चुअल लॉस होता है जो आपका नॉर्मल लॉस भी होता है, जो अब नॉर्मल लॉस भी, उन दोनों का सम को एक्चुअल लॉस कहते हैं, ठीक है। देन मल्टीप्लाई करेंगे cost of transfer in units per unit, यानी जो यूनिट ट्रांसफ़र हुए हैं उनकी कॉस्ट पर यूनिट लेंगे। उसकी पर यूनिट कॉस्ट का फार्मूला हमारे पास ये आ जाएगा, cost of unit transfer divided by total unit transfer and then minus scrap value of normal loss over normal loss के यूनिट्स, ठीक है। देन मैंने यहाँ पे सबकी वैल्यूज़ पुट की तो हमारे पास 80.31 आंसर आ गया, ठीक है। देन उसको मैंने ऊपर जो है unit transfer minus actual loss multiply 80.31 करके हमारे पास पी वन की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। या आप यहाँ से देखेंगे कि तो आपको ईजिली समझ आ जाएगी, हर चीज़ को मैंने लिखा हुआ है। अब यहाँ से हम कॉस्ट पर यूनिट निकालेंगे, वहाँ पे पी वन की वैल्यू लिख लेंगे, यूनिट्स एंड देन कॉस्ट आ जाएगी। देन स्टेटमेंट ऑफ इवोल्यूशन में जाएंगे, उसमें वो सिंपल वो सारा ही वही मेथड है, ब्राउडन जैसे निकालते हैं, ब्राउडन का भी ईजीली निकल आएगा, ठीक है। देन एक ये जो इंपॉर्टेंट की पॉइंट है ना, ये मैंने लिखा है ताकि आप भूल ना जाएं कि मटीरियल एडिशन और इंस्पेक्टर यूनिट की सेम परसेंटेज हमने ली है सिक्सटी परसेंट, लेकिन वो जो मटीरियल एडिशन हुआ है उसको हमने इंस्पेक्टेड यूनिट्स में ऐड नहीं करना, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। देन स्टार्टेड एंड कंप्लीटेड की भी वैसे कॉस्ट निकाल ली, कॉस्ट ऑफ क्लोजिंग की भी। अब यहाँ पे जो चीज़ चेंज आया है ना वो close cost of abnormal loss में आएगा कि एबनॉर्मल लॉस में आपको सिर्फ कन्वर्जन की दी हुई थी, पी वन में हमने स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट में हमने पी वन नहीं लिया था, लेकिन क्योंकि यहाँ पे हमने loss after new material addition हुआ और वहाँ से हमारे पास एक कॉस्ट आई थी एटी पॉइंट थ्री वन, उसको हम यहाँ पे यूज़ करके पी वन का जो एबनॉर्मल लॉस की कंप्लीट वैल्यू है थाउजेंड, उसके साथ मल्टीप्लाई करके हम यहाँ पे एक वैल्यू लेंगे। ये सारा जो है ना ये cost of abnormal loss P one में जो हमने फाइंड किया और इसके अलावा जो है हमने पीछे जब कॉस्ट पर यूनिट निकाली और उसमें जो पी वन की वैल्यू निकाली है सिर्फ हम तब करते हैं when losses are occur after new material addition, या हम कह सकते हैं कि inspection is carried out after new material addition. अगर उसने लिखा हुआ है कि inspection is occurred before new material addition, then question बहुत सिंपली स्मूथली वैसे ही जाएगा जैसे आप अपने पहले सॉल्व करते थे, पी वन की वैल्यू गिवन होती थी उसी को आप ले लेते थे, ठीक है। और देन स्टेटमेंट ऑफ इवोल्यूशन में भी जो है वो पी वन की वैल्यू फाइंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। तो ये तब की वैल्यूज़ है, मतलब उससे है। लेकिन ये जो मेथड है ये सिर्फ तब होगा जब आफ्टर न्यू मटेरियल एडिशन है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये वाला क्वेश्चन कंप्लीट सॉल्व होता है। नेक्स्ट जो है वो मैं कोई और क्वेश्चन के थ्रू आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने की कोशिश करूँगी, तो जिसमें और ज़्यादा मतलब ये इसमें ये मुझे लग रहा था कि इसमें हर चीज़ आ जाती है, ठीक है, इसमें हर कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो आई होप आपके अब कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।